सो गाइज़, आप लोगों की डिमांड पे आज इस वीडियो में Honda CB 300R का कंपैरिजन लेके आ गए हैं अपनी Triumph Speed 400 के साथ। सो हेलो गाइज़, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे ही हो गए। मेरा नाम है Deepak, welcome back to K2K Motovlogs. हमारे सामने अभी दो बाइक्स हैं, आप देख ही रहे हो। एक है अपनी Triumph Speed 400 और दूसरी है Honda CB 300R। और CB 300R का प्राइस अभी काफ़ी कम हो चुका है और इसी वजह से दोनों बाइक्स का कंपैरिजन हो रहा है, क्योंकि अगर CB 300R का प्राइस कम नहीं हुआ होता। अरे वाह, छोटी सी बिल्ली आ गई है, आएगी क्या हमारी सूट में? अरे भाग गई यार। Okay so guys, CB 300R का कंपैरिजन अभी इसीलिए हो रहा है क्योंकि इसका प्राइस 37,000 कम हो चुका है और अभी दोनों बाइक्स के एक्स शोरूम प्राइस में कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है और ऑन रोड प्राइस में तो आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले दोनों बाइक्स के कंपैरिजन में हम प्राइस के बारे में ही बात कर लेते हैं। जो अपनी Triumph Speed 400 है, ये currently Indian two wheeler market में सबसे सस्ती, सबसे अफोर्डेबल 400 सीसी बाइक है। इसका एक्स शोरूम प्राइस है 2,33,000, 2,33,000 रुपये और इसका ऑन रोड प्राइस आपको 2,75,000, 2,80,000 के आसपास ही मिल जाएगा। और CB 300R का एक्स शोरूम प्राइस अब ये है 2,40,000, 2,40,000 रुपये। पहले इसका एक्स शोरूम प्राइस होता था 2,77,000, लेकिन 37,000 कम होने के बाद 2,40,000 एक्स शोरूम प्राइस हो गया है और ऑन रोड आपको मिलेगा इसका 2,80,000 के आसपास ही। इसके अंदर 286 सीसी का liquid cooled 6 speed transmission वाला इंजन है, जिसकी पावर 31 PS है और 27.5 Nm का टॉर्क है। तो वैसे आप देखोगे तो एक 300 सीसी सेगमेंट के हिसाब से पावर और टॉर्क आउटपुट बहुत ज़्यादा अच्छी तो नहीं है, लेकिन जब बाइक के वेट की बात आती है ना, तब ये चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी स्टैंड करती हैं, क्योंकि इसका पावर टू वेट रेशियो और टॉर्क टू वेट रेशियो बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि बाइक का वेट सिर्फ 146 kg है। और अब Triumph के इंजन के बारे में बात करें तो इसके अंदर 398 सीसी का लिक्विड कूल्ड 6 स्पीड ट्रांसमिशन वाला इंजन है, जिसकी पावर 40 PS है और 37.5 Nm का टॉर्क है। तो देखा जाए तो Triumph के अंदर पावर 9 PS ज़्यादा है और 10 न्यूटन मीटर का इसका टॉर्क ज़्यादा है। इसी वजह से यार एक वो वाली बात होती है ना कि नो रिप्लेसमेंट फॉर डिस्प्लेसमेंट, वो वाली चीज़ तो भाई बिल्कुल है। बड़ा इंजन है तो बड़ा इंजन पावर ज़्यादा दे रहा है और बड़े इंजन की जो टॉर्क आउटपुट है, पावर आउटपुट है, वो थोड़ी ज़्यादा अच्छी है। और दोनों बाइक्स की टॉप एंड परफॉर्मेंस आप देखोगे ना तो टॉप एंड परफॉर्मेंस में कहीं ना कहीं Triumph Speed 400 थोड़ा ज़्यादा अच्छा स्टैंड करती है, लेकिन इनिशियल एक्सेलेरेशन की अगर बात की जाए तो इनिशियल एक्सेलेरेशन में CB 300R ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती है। और अपनी Speed 400 का वेट है 176 kg, दोनों के वेट में आपको 30 kg के आसपास का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। और इसी वजह से जो अपनी CB 300R है वो इनिशियल एक्सेलेरेशन में थोड़ी ज़्यादा अच्छी स्टैंड करती है, लेकिन मिड रेंज में और टॉप एंड में आपकी Triumph Speed 400 ज़्यादा अच्छी स्टैंड करती मिलेगी आपको। तो अब बात करते हैं दोनों बाइक्स के फ्रंट लुक्स के बारे में। तो दोनों ही वैसे तो रेट्रो स्टाइल वाली मशीन है, इसको न्यू रेट्रो डिजाइनो स्टाइल दिया है होंडा ने। न्यू रेट्रो इसलिए है क्योंकि इसके अंदर मॉडर्न एलिमेंट्स भी हैं और रेट्रो डिजाइनो स्टाइल भी है, सो इसी वजह से होंडा ने इसको न्यू रेट्रो डिजाइनो स्टाइल का नाम दिया है। तो राउंड शेप की इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी एलईडी हेडलाइट देखने को मिल जाती है, जिसके अंदर एलईडी डीआरएल्स भी हैं।
और ऊपर आप देखोगे तो पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर 41 mm के अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स आपको मिल जाएंगे। लेकिन इसके बारे में अगर बात करें तो इसके अंदर आपको 43 mm के अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स मिलेंगे। तो इसके अंदर जो यूएसडी फोक्स है उनका साइज़ थोड़ा बड़ा है। एलईडी हेडलाइट इसके अंदर भी है जिसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है। तो दोनों की एलईडी हेडलाइट काफ़ी अच्छी है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ, जो इसकी नाइट राइडिंग क्वालिटी है वो आपको उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं मिलेगी क्योंकि इसकी जो हेडलाइट है इसका इल्यूमिनेशन उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन डिसेंट है। लेकिन हाँ, अगर आप लॉन्ग हाईवे राइड्स करोगे तो इसके अंदर आपको एक्स्ट्रा लाइट्स इंस्टॉल कराने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अपनी जो Speed 400 है इसके अंदर आप अगर एक्स्ट्रा लाइट्स इंस्टॉल नहीं करवाते हो ना तो आपको कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा लाइट्स लगवाने की ज़रूरत नहीं है अगर आप लॉन्ग हाईवे राइड्स करते हो तो। लेकिन इसके अंदर आपको अपोलो का अल्फ़ा एच वन टायर मिल जाएगा और उसके अंदर आपको एम आर एफ का रेव्स टायर मिल जाएगा। और 296 mm की इसके अंदर पेटल टाइप की डिस्क ब्रेक है और इसके अंदर 300 mm की डिस्क ब्रेक है। डुअल चैनल एबीएस तो आपको दोनों बाइक्स में मिल जाएगा। और अब सबसे बड़ा मेन डिफरेंस दोनों बाइक्स की इलेक्ट्रॉनिक फीचर्स के अंदर भी है। Speed 400 के अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि ट्रैक्शन कंट्रोल है, इसके अंदर राइड बाय बाय Technology भी है। लेकिन ये दोनों फीचर्स, इलेक्ट्रॉनिक फीचर्स आपको होंडा की CB 300R के अंदर नहीं मिलेंगे। ये थोड़ी सी रो मशीन है यार, रो पावर है इसके अंदर और कोई भी एक्स्ट्रा एडिशनल फीचर्स आपको CB 300R के अंदर नहीं मिलेंगे। और बाकी चीज़ों के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको फुल्ली डिजिटल एलसीडी डिस्प्ले वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर आपको जितने भी फीचर्स हमें चाहिए होते हैं ना वो सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। और देखने में भी यार काफ़ी कॉम्पैक्ट सा है और अच्छा लगता है। लेकिन इसके अंदर आपको रेट्रो स्टाइल वाला एनालॉग प्लस डिजिटल टाइप का इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, जिसमें स्पीडोमीटर जो है वो एनालॉग टाइप है, लेकिन बाकी फीचर्स यहाँ पे डिजिटल दिए गए हैं। और इसके अंदर जो है इंजन इमोबिलाइजेशन वाला फंक्शन भी आता है, यानी कि कोई और चाबी अगर आप लगाओगे तो बाइक स्टार्ट नहीं होगी, लेकिन ये फीचर आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। और इसकी की भी वैसे तो देखा जाए तो प्रीमियम ये भी है, लेकिन Triumph की की थोड़ी ज़्यादा प्रीमियम है यार। अब दोनों बाइक्स के डायमेंशंस के बारे में बात कर लेते हैं तो इसकी जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो 9.7 लीटर्स की है, लेकिन अपनी Triumph Speed 400 की फ्यूल टैंक कैपेसिटी 13 लीटर्स की है यार। तो देखा जाए तो इस मामले में Speed 400 थोड़ा ज़्यादा अच्छा स्टैंड करती है। लेकिन अगर आप दोनों बाइक्स की फ्यूल टैंक को फुल करा के फिर अगर आप देखोगे ना तो फिर आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। Speed 400 के अंदर फ्यूल टैंक को फुल कराने के बाद आप 250-260 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करते हो और इसके अंदर भी आप फ्यूल टैंक को फुल कराने के बाद 250-260 किलोमीटर का ही डिस्टेंस कवर कर पाओगे। तो फ्यूल टैंक कैपेसिटी वाला जो पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं है, क्योंकि इसकी जो माइलेज है वो थोड़ी सी आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी। अगर आप इसको एक अच्छी स्पीड पर राइड करोगे ना तो 35 टू 40 kmpl के आसपास की माइलेज भी ये बाइक डिलीवर करती है। लेकिन बहुत ज़्यादा रफली अगर आप चलाओगे तो फिर ये 25 से 30 kmpl की माइलेज आपको बड़े आराम से ऑफर कर देगी। और दोनों के लुक्स, डिज़ाइन और स्टाइल के बारे में अगर बात करें तो इसके अंदर आपको जो टैंक श्राउड्स हैं, फ्यूल टैंक है, उसका डिज़ाइन और style naked street fighter design और स्टाइल के साथ में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे पैनल्स का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है और टैंक का जो शेप है ना वो बहुत अच्छा है। और सीट की भी फिनिशिंग आप देख सकते हो बहुत अच्छी है, स्प्लिट टाइप की सीट्स हैं इसके अंदर। लेकिन उसके अंदर आप देखोगे ना तो रेट्रो बाइक्स के अंदर जैसा फील आता है ना, जैसा फ्यूल टैंक आता है, बिल्कुल वैसा ही आपको देखने को मिलेगा। और फ्यूल कैप आप देख सकते हो, इसके ऊपर आपको क्रोम की फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी। और सिंगल पीस सीट है इसके अंदर और पिलियन के लिए थोड़ी सी ज़्यादा कंफर्टेबल है Triumph Speed 400।
लेकिन पिलियन के लिए ये उतनी ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है, लेकिन स्पेस डिसेंट है। पिलियन के बैठने के लिए स्पेस अच्छा खासा दिया गया है और ग्रैब रेल्स इसके यहाँ पे नीचे दिए गए हैं। ग्रैब रेल्स पिलियन बैठ के ग्रैब रेल्स को यहाँ से होल्ड कर सकता है। और इसके अंदर जो ग्रैब रेल है वो सिंगल पीस दिया गया है यहाँ पीछे की तरफ, और पिलियन आराम से बैठ के इस ग्रैब रेल को भी होल्ड कर सकता है बड़े प्यार से। और दोनों बाइक्स की साइड पैनल्स के बारे में बात करें, साइड प्रोफाइल के बारे में बात करें, तो इसके अंदर आपको पीछे एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। ये डायमंड फ्रेम के ऊपर बेस्ड है और साइड प्रोफाइल यार इसकी भी काफ़ी अच्छी लग रही है। और फुट पैक्स की क्वालिटी इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। और मेटल के पार्ट्स जो यहाँ पे दिए गए हैं इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और पेंट की यार क्वालिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी है और पेंट की क्वालिटी उसकी भी आपको टॉप नॉच मिल जाएगी। यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि यार दोनों बाइक्स के अंदर आपको अटेंशन टू डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी। इसके अंदर आपको रियर में ऑफसेट टाइप का मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है, लेकिन सीट हाइट तो वैसे दोनों बाइक्स की 800 mm की है। सो मेरी हाइट 5'7 है और दोनों बाइक्स में मैं एक साइड से पूरा फ्लैट फुट रख सकता हूँ, आप देख सकते हो। उसके अंदर भी मैं ऐसे ही पूरा फ्लैट फुट रख सकता हूँ। सो दोनों बाइक्स की सीट हाइट ऑलमोस्ट सेम है 800 mm की, लेकिन वेट के अंदर 30 kg का डिफरेंस है और फ्यूल टैंक कैपेसिटी के अंदर भी थोड़ा सा डिफरेंस है ही। अब बात कर लेते हैं दोनों बाइक्स की रियर प्रोफाइल के बारे में। तो इसके अंदर आपको एक मिड शिप टाइप का मस्कुलर एग्जो सिस्टम देखने को मिल जाता है, जो बहुत बड़ा नहीं है। नेकेड स्पोर्ट्स टाइप की बाइक्स के अंदर जैसे आता है ना, बिल्कुल वैसा ही है। और पीछे आपको 150 सेक्शन का काफ़ी बड़ा सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर में देखने को मिल जाएगा। 220 mm की पीछे डिस्क ब्रेक है, डुअल चैनल ABS इसके अंदर आपको स्टैंडर्ड मिलने वाला है। एलईडी इंडिकेटर्स आपको इसके अंदर प्रीमियम देखने को मिलेंगे, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और एलईडी टेल लाइट की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, पीछे से लुक भी काफ़ी अच्छी आती है। और रियर फेंडर बहुत ही प्यारा इसके अंदर दिया गया है, आप चाहो तो इसको रिमूव भी कर सकते हो, टेल टाइड इसके अंदर इंस्टॉल करवा सकते हो। और इसके अंदर आप एग्जो सिस्टम देखोगे तो काफ़ी बड़ा सा एग्जो सिस्टम दिया गया है, जैसा रेट्रो स्टाइल वाली बाइक्स के अंदर होता है। और इसके अंदर भी आपको 150 सेक्शन का पीछे टायर मिल जाएगा, डुअल चैनल एबीएस मिल जाएगा और एलईडी इंडिकेटर्स इसके अंदर भी हैं। एलईडी टेल लाइट का डिज़ाइन इसका भी काफ़ी अच्छा है और रियर प्रोफाइल आपको इस बाइक की भी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। लेकिन दोनों बाइक्स में से कौन सी की रियर प्रोफाइल आपको ज़्यादा अच्छी लग रही है ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो गाइस ये तो बात होगी दोनों बाइक्स की स्पेसिफिकेशंस, इंजन, सारे कंपोनेंट्स के बारे में मैंने आपको बता दिया है। लेकिन अब फाइनली बात करते हैं कि आपको दोनों में से कौन सी बाइक लेनी चाहिए। तो देखो यार, अब आपकी प्रायोरिटी पे डिपेंड करेगा कि आपको कौन सी बाइक लेनी चाहिए। अगर आपकी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी ये है कि आपको थोड़ा बड़ा इंजन चाहिए, पावर थोड़ी ज़्यादा अच्छी चाहिए, आपको कंफर्ट थोड़ा ज़्यादा अच्छा चाहिए, तो फिर आप Triumph Speed 400 के साथ जा सकते हो। इलेक्ट्रॉनिक फीचर्स भी अगर आपकी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है, ट्रैक्शन कंट्रोल आपको चाहिए, राइड बाय वायर Technology चाहिए उसी प्राइस के अंदर, तो फिर आप Triumph Speed 400 के साथ जा सकते हो। लेकिन अगर आपको एक लाइट वेट बाइक चाहिए जिसके इंजन रिफाइनमेंट ज़्यादा अच्छी हो, इंजन थोड़ा ज़्यादा स्मूथ हो, वाइब्रेशंस बहुत कम हो, तो फिर आप CB 300R के साथ भी जा सकते हो। इसका प्लस पॉइंट क्या है? इसका प्लस पॉइंट यार ये है कि इसका इनिशियल एक्सेलेरेशन आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाएगा Triumph Speed 400 से। इसके अंदर वाइब्रेशंस बहुत कम हैं, 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे आप हाईवे पे कंफर्टेबली क्रूज कर सकते हो और 100 किलोमीटर पर आवर से ऊपर जाने के बाद वाइब्रेशंस इसके अंदर आपको कम फील होंगी, उसके अंदर वाइब्रेशंस थोड़ी ज़्यादा हैं। सो गाइस मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको ज़्यादा स्मूथ, रिफाइंड और रिलायबल इंजन वाली बाइक चाहिए तो फिर आप CB 300R के साथ जा सकते हो, नो डाउट। लेकिन अगर आपको ज़्यादा बड़ा इंजन चाहिए कम प्राइस में और ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए तो फिर आप Triumph Speed 400 के साथ जा सकते हो। बाकी मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से यार दोनों ही बाइक्स काफ़ी अच्छी हैं, कंफर्ट थोड़ा उसके अंदर ज़्यादा है, कंफर्ट इसके अंदर उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है।
तो आपको ही ये देखना पड़ेगा कि आपको कौन सी चीज़ चाहिए, क्या आपकी प्रायोरिटीज़ हैं। अपनी प्रायोरिटीज़ के बेसिस पे आपको कोई भी बाइक चूज़ करनी चाहिए। तो दोनों बाइक्स की एक बार आप टेस्ट राइड लेके ज़रूर देखना और जो आपकी प्रायोरिटीज़ को फुलफिल करती है उसके साथ आपको जाना चाहिए। सो यार ये था इन दोनों बाइक्स का डिटेल्ड कंपैरिजन। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कुछ भी इस वीडियो में आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हो और अपने भाई को इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हो at the rate K two K moto vlogs. तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.